हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे RRB ALP और टेक्नीशियन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फिटर, टर्नर, वेल्डर, मशीनिस्ट के रहने वाले हैं। और ये जितने भी सारे क्वेश्चंस रहने वाले हैं ये सभी sk_jha जो सर है इन्हीं के बुक से लिया गया है। और ये सेट 72 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 71 सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, किस प्रक्रिया द्वारा किसी सिलिंड्रिकल सरफेस पर स्क्रू थ्रेड बनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हेलिकल ग्रूव काट कर। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो हेलिकल ग्रूव काट कर सिलिंड्रिकल सरफेस पर स्क्रू थ्रेड बनाई जाती है। अगला है इंग्लिश आउटसाइड माइक्रोमीटर, यानी कि ब्रिटिश आउटसाइड माइक्रोमीटर के स्पिंडल पर, स्पिंडल पर चूड़िए का जो पिच होता है वो 0.025 इंच होता है। अगला है थ्रेड रोलिंग प्रोसेस में बिना धातु हटाए थ्रेड बनाई जाती है। अगला है सिंगल स्टार्ट थ्रेड में लीड और पिच बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, एक प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट के द्वारा एक एक्सटर्नल स्क्रू थ्रेड का प्रत्यक्षता क्या नहीं मापा जा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि पिच डायमीटर जो है वो मापा नहीं जा सकता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। तो स्टील रूल प्रत्यक्ष मापी टूल है। अगला steel rule high carbon steel की बनाई जाती है। अगला है पिच लाइनों पर पिच बिंदुओं के व्यास को पिच डायमीटर कहते हैं। अगला है यह प्रभावी व्यास होता है।
अगला है थ्रेड के मेजर और माइनर डायमीटर के बीच काल्पनिक डायमीटर को पिच डायमीटर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्न में से किस फास्टनिंग विधि में धातु पिघलती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि वेल्डिंग, यानी कि वेल्डिंग फास्टनिंग में जो धातु है वो पिघलती है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो वेल्डिंग फास्टनिंग में धातु पिघलती है। अगला है वेल्डिंग जो है वो परमानेंट फास्टनर है। अगला स्क्रू थ्रेड अस्थायी फास्टनर है। अगला है धातु पार्ट्स को फ्यूजन तापक्रम तक पिघलाकर प्रेशर देकर या बिना प्रेशर दिए जोड़ने की क्रिया को वेल्डिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, निम्न में किस कारण से नटों के नीचे स्प्रिंग वाशरों का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि कंपन के कारण नटों के ढीला होने से बचाने के लिए। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो कंपन के कारण नटों के ढीला होने से बचाने के लिए स्प्रिंग वाशर का प्रयोग किया जाता है। अगला है इसका प्रयोग करने से नट जो होता है वो ढीला नहीं होता है। अगला है इसका प्रयोग वहाँ किया जाता है जहाँ झटका अधिक होती है। अगला है स्प्रिंग में झटका सहने की सामर्थ्य होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, रिवेट ज्वाइंट में धातु की स्प्लिटिंग के लिए जिम्मेदार होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि रिवेटों के लिए सुराखों को प्लेट के एज से बहुत नज़दीक ड्रिल करना। अब देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो रिवेट के लिए सुराखों को प्लेट के एज से बहुत नज़दीक ड्रिल करना रिवेट ज्वाइंट में धातु की स्प्लिटिंग के लिए जिम्मेदार होता है। अगला है साधारण स्ट्रक्चरल कार्य के लिए स्नैप हेड रिवेट का प्रयोग किया जाता है। अगला है रिवेट सेट, रिवेट सेट का सही प्रयोग ना करने से रिवेट के बाद दो सीटों के बीच गैप दिखाई देती है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, लीड और पिच बराबर होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि सिंगल स्टार्ट चूड़ियों में लीड और पिच बराबर होते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो लीड और पिच सिंगल स्टार्ट चूड़ी में बराबर होता है। अगला है लीड की गणना कैसे किया जाता है, तो पिच यानी कि लीड की गणना बराबर क्या होता है, तो पिच इंटू स्टार्टों की संख्या। अगला है दो निकट वाली चूड़ी पर स्थित संगम बिंदुओं के मध्य अक्ष के समानांतर चूड़ी को पीछे कहते हैं। अगला है चूड़ी का सबसे ऊपरी जो सिरा होता है उसको क्रेस्ट कहते हैं या फिर कहलाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप थ्रेड का कोण क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि पचपन डिग्री होता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप थ्रेड का कोण पचपन डिग्री होता है। अगला है ब्रिटिश एसोसिएशन यानी कि बीए का जो थ्रेड है इसका 47.5 डिग्री होता है। और ये जो है ब्रिटिश एसोसिएशन ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि सभी इंपॉर्टेंट है इसमें। अगला है बी एस डब्ल्यू यानी कि ब्रिटिश स्टैंडर्ड विथ वर्थ का जो कोण होता है वो 55 डिग्री होता है। अगला है बट्रेस थ्रेड का जो कोण होता है वो 45 डिग्री होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, स्क्रू थ्रेड की दोनों साइडें ऊपर के जिस पॉइंट पर मिलती है वह पॉइंट क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि क्रेस्ट कहलाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2015 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो स्क्रू थ्रेड की दोनों साइडें ऊपर के जिस पॉइंट पर मिलती हैं क्रेस्ट कहलाती है। अगला है चूड़ी के ग्रूव की सबसे निचली सतह रूट कहलाती है। अगला है चूड़ी का सबसे ऊपरी सिरा क्रस्ट कहलाती है। अगला है चूड़ी की साइड की सतह फ्लैंक कहलाती है। ये तीनों तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लॉक वाशर निम्न कारण से प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि नट को लॉक करने के लिए लॉक वाशर का प्रयोग किया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो नट को लॉक करने के लिए लॉक वाशर का प्रयोग किया जाता है। अगला है, इसका प्रयोग उस स्थान पर किया जाता है जहां नट या बोल्ट को कसने के बाद झटके आदि से घूरने का भय होता है। अगला है, इसका प्रयोग ऑटोमोबाइल वाहन में किया जाता है। अगला है, लॉक वाशर इंटरनल, एक्सटर्नल और स्प्लिट में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, एक चक्कर में स्क्रू थ्रेड अक्ष के समानांतर जितनी दूरी तय करती है वह दूरी क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि थ्रेड की लीड कहलाती है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2009 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो एक चक्कर में स्क्रू थ्रेड अक्ष के समानांतर जितनी दूरी तय करती है थ्रेड की लीड कहलाती है। अगला है, दो निकटवर्ती वाली चूड़ी पर स्थित संगम बिंदुओं के मध्य अक्ष के समानांतर दूरी को क्या कहते हैं? तो पिच कहते हैं। अगला है, चूड़ी का सबसे ऊपरी भाग जो है वो क्रेस्ट कहलाता है। अगला है, चूड़ी के ग्रूव की सबसे निचली सतह जो है वो रूट कहलाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से B S F screw thread का शीर्ष कोण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 55 डिग्री है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो B S F screw thread का शीर्ष कोण जो होता है वो 55 डिग्री होता है। अगला है 45 डिग्री, तो जो बटरेस थ्रेड जो होता है, बटरेस थ्रेड जो होता है उसका जो एंगल होता है वो 45 डिग्री का होता है। अगला है 60 डिग्री, यानी कि जो मीट्रिक जो मीट्रिक जो थ्रेड होता है उसका जो एंगल होता है वो 60 डिग्री का होता है। अगला है बी ए थ्रेड का जो एंगल होता है वो 47.5 डिग्री होता है। यानी कि ये तीनों जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन है question number twelve, B A screw thread की गहराई कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ज़ीरो पॉइंट सिक्स पीच होती है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो बी ए थ्रेड की गहराई ज़ीरो पॉइंट सिक्स पी यानी कि पीच होता है। अगला है इसका प्रयोग छः एम एम स्क्रू पर किया जाता है। अगला है इसमें जैसे जैसे थ्रेड का नंबर बढ़ता है उसकी पिच कम होती है। अगला है इसका प्रयोग सूक्ष्म कंपोनेंट और measuring measuring gauge measuring gauge के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न प्रक्रिया द्वारा सेमी परमानेंट फास्टनर को अलग किया जा सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हल्का गर्म करके अलग किया जा सकता है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो सेमी परमानेंट फास्टनर को हल्का गर्म करके अलग किया जाता है। अगला है रिवेट जो है वो अर्धस्थायी बंधक है। अगला है रिवेट दो चादरों को आपस में हैमर की सहायता से जोड़ता है। अगला है स्क्रू अस्थायी बंधक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, रिवेटिंग के बाद दो सीटों के बीच गैप किस दोष के कारण दिखाई देता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि बी एवं सी दोनों। अब देख लेते हैं कौन कौन सा। तो ड्रिल किया हुआ सुराख ओवर साइज होना, दूसरा है रिवेट सेट का सही प्रयोग ना करना, यानी कि दोनों। और ये जो प्रश्न जो है वो दो हज़ार सत्रह में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो ड्रिल किया हुआ सुराख ओवर साइज होने से सीटों के बीच गैप रह जाता है। अगला है रिवेट, रिवेट सेट का सही प्रयोग ना करने से भी सीट में गैप रह जाता है। अगला है रिवेट अर्धस्थायी बंधक है। अगला है रिवेट दो प्लेटों को आपस में हैमर की सहायता से जोड़ती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सॉफ्ट सोल्डरिंग के लिए उचित तापक्रम, तापक्रम जो है वो होता है।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि 450 डिग्री सेंटीग्रेड से कम। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो सोल्डरिंग के लिए उचित तापक्रम 450 डिग्री सेंटीग्रेड से कम होता है। अगला है, यह जोड़ लगाने की अति प्राचीन विधि है। अगला है, सोल्डरिंग अर्धस्थायी प्रकार का फास्टनर है। अगला है, इसका प्रयोग रेडियो में किया जाता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन उसका मैसेज आपको पहले मिल जाए। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने खजाना वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से पाँच से छः नंबर हर एक एग्जाम में पूछा ही जा रहा है, इसलिए इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें। ये सभी ट्रेडों के लिए है। Okay friends, thanks for watching.